हेलो फ्रेंड, राम राम, नमस्कार। कैसे हैं? एकदम बढ़िया। देखिए आज मीनू मौसी एकदम बढ़िया सा मूड है। कैसे आज हमारा मन कर रहा है गाना सुनने का। मौसम में थोड़ा सा बहुत सुधार आया है, गर्मी खत्म हुई है, तो हम सोचे लाओ भैया फैज को बुला लें और इनके गाने सुनते एकदम तड़कता भड़कता माहौल बना लें। स्वागत करते हैं फैज आपका सास बहू और बेटियां में।
Thank you Meenu मौसी जी, आप कैसे हैं?
देखिए हम तो बढ़िया हैं, आप बताइए आप कैसे हैं?
मैं भी बहुत अच्छा हूँ, बस दुआ है आप लोगों की।
देखिए आपको बोलेंगे छोटा पैकेट बड़ा धमाका। कैसे देखिए इतनी कम उम्र में इतना नाम कमाना बहुत कम लोग होंगे। अच्छा ये बताइए, अभी हमने सुना है कि आप अपने फैंस के लिए कुछ सरप्राइज लेकर आ रहे हैं, वो क्या सरप्राइज है जिससे खुश होने वाले हैं आपके फैंस?
सरप्राइज बताया नहीं जाता, वो देखने को ही मिलेगा।
अच्छा, अरे वाह, मतलब कुछ तैयारी चल रही है आपकी। अच्छा तैयारी के बारे में बात करें, लाइव कंसर्ट होने वाला है हमने सुना है, तो उसके बारे में बताइए क्या क्या तैयारी की है आपने उसकी।
हमने काफी अच्छे अच्छे गाने सेलेक्ट किए हैं पूरे शो के लिए, और डुएट्स भी है और एक बहुत ही प्यारा थीम भी है हमारे शो का। तो मतलब पूरा शो प्यार पे है,
अच्छा, अरे वाह।
तो हम वो स्टेजेस दिखा रहे हैं अपने गानों के थ्रू। तो बहुत मजा आएगा आप लोगों को देख के। और हम काफी लगे हुए हैं और मैं गिटार के साथ परफॉर्म करने वाला हूँ।
अरे वाह। अच्छा मतलब ये लाइव कॉन्सर्ट एकदम अलग होगा, इसमें गाने बजाने के साथ साथ कहानियां भी दिखाई जाएंगी। क्या स्पेशल है इस कॉन्सर्ट में?
कहानियां एग्जैक्टली नहीं दिखाई जाएगी, बस यह है कि एक ही कहानी है पूरे शो में कि प्यार कैसे शुरू होता है, फिर कैसे चलता है, फिर कैसे टूटता है, फिर दोस्त आता है।
हाँ, एक फिल्म दिखाई जाएगी।
वो वो है, वो सब है बस।
अरे वाह। अच्छा और तैयारी की बात करें तो देखिए लाइव कंसर्ट में दोबारा मौका नहीं मिलता है, एक बार गाना गाना शुरू तो आपको खत्म कर करके ही वहां से निकलना है।
जी।
और आपके भाई देखिए अब अब मजे हुए कलाकार हैं आप, तो एकदम मंच में आपने तो अ, त, त, कहते हैं तीर अ, गाड़ दिए हैं। तो ये बताइए इस मंच पर आपने कितनी प्रैक्टिस की है, क्या क्या तैयारियां चल रही हैं?
अभी इतने सारे शोज किए हैं कि मतलब सब में ऐसा ही रहता है रैंडम कि अच्छा है चलो वहां जाके गा देंगे गा देंगे। कि काफी टाइम तक तो मेरे बैंड रिहर्सल्स भी नहीं हुए काफी लास्ट बहुत दिनों से।
हम्म।
जितने भी शो किए हैं सब रैंडमली बस लिस्ट भेज दिया, स्केल भेज दिया और मैं खुद बैंड हैंडल कर लेता हूँ स्टेज पे। बट ये शो जो है ये टिकटेड है और अ, ये पहला मेरा टिकटेड शो है जिसमें लोग टिकट लेके आएंगे, तो मुझे इसमें बहुत अ, मतलब वो है कि इस बार लिस्ट भी मैंने चेंज किया है, ऊपर से हमारा बैंड रिहर्सल भी होगा, तो मजा आ जाएगा। मतलब सब एकदम मंच के गाएंगे और बहुत ही खुल के एकदम ओपनली हो जाएंगे सब, उसके बाद कोई टेंशन ही नहीं रहेगा।
अच्छा, वैसे इसमें आपके साथ साथ और कौन होगा जो सुरों को तड़का लगाएगा आपके साथ मिलकर और माहौल बनाएगा?
जैसे कि सब जानते हैं कि इंडियन आइडल थर्टीन जो है बहुत अच्छा चला है, जिसमें ऋषि भैया थे और भी काफी लोग थे, लेकिन मेरे साथ इस शो में है ऋषि भैया और सेंजुति दीदी, और हम तीनों डुएट्स भी गाएंगे, मेडलीज भी गाएंगे, सोलोज भी गाएंगे।
अच्छा। अरे वाह। अच्छा देखिए, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन जैसे देखिए आप भले ही कितने भी आपने स्टेज शो किए हों, लेकिन जब फिर से स्टेज पर खड़े होकर गाने की बारी आती है तो स्टेज पर शुरुआत करने से पहले ना दिल में धुक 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 होती है। तो आपसे जानना चाहेंगे, क्या अभी से आपके दिल में भी वो धुकधुकी चालू हो गई है? कैसे देखिए कॉन्सर्ट का दिन नजदीक है, दस जून को होने वाला है।
नहीं, ऐसा नहीं है, मतलब एक्साइटेड होता हूँ स्टेज पे जाने से पहले हमेशा, और जब स्टेज के पीछे होता हूँ ना तब मैं एक बार बस मन में प्रे करता हूँ और रेडी हो जाता हूँ बस।
हम्म।
और जैसे ही सुनाई देते हैं ना, अनाउंसमेंट के बाद जो ऑडियंस की वो आवाज सुनाई देती है, तो ऑटोमेटिकली सारी नर्वसनेस चली जाती है, खुश होके गाता हूँ बहुत।
अरे वाह। देखिए अब गानों की बात हो रही है और आप आए हो और गाने ना गाए हो तो कैसे हो सकता है। तो चलिए, मतलब आप अपना कोई फेवरेट गाना जो आप यहाँ पर हमारे फैंस के लिए गाना चाहें।
बिल्कुल बिल्कुल। फेवरेट फेवरेट ऐसा कुछ है नहीं, आ, सारे गाने फेवरेट है, पर कुछ ऐसे ही गा देता हूँ, वही गा देता हूँ जो मेरा सबसे ज्यादा लोग पसंद करते हैं।
हाँ हाँ।
क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ, जहां से जमाने को गुजरे जमाना हुआ, मेरा समय तो वहीं पे है ठहरा हुआ, बताऊं तुम्हें क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ। हम्म, खामोशियां आवाज है, तुम सुनने तो आओ कभी, छू कर तुम्हें खिल जाएगी, घर इनको बुलाओ कभी, बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको जरा, खामोशियां
अरे वाह,
तेरी मेरी खामोशियां।
अति सुंदर, अति मधुर। कैसे सुन के है ना एकदम तसल्ली मिल जाती है और हमें लगता है ऐसे गाने ना बरसात के मौसम में ज्यादा सुने जाते हैं, एकदम खामोश होकर बैठ के इत्मीनान से मोहब्बत वाले।
बिल्कुल।
अच्छा इस और ऊपर से आपका दस जून से शुरू भी होने वाला है, प्यार का एक कंसर्ट दिखाया जाएगा पूरा, क्यों?
जी जी जी।
अच्छा, वैसे देखिए गानों के साथ साथ तो अब तो आप है ना हीरो भी बन गए हैं, ठीक है, अपनी अदाकारी भी दिखाते हैं, खुद ही गानों में हीरो बनकर आए हैं। तो ये बताइए, सिंगिंग का तो टैलेंट हम सब ने देख लिया, अब आपका एक्टिंग का टैलेंट भी देख रहे हैं, आप कितना एंजॉय कर रहे हैं अपने एक्टिंग के टैलेंट?
अभी तो इतना मैंने <laughs> सोचा नहीं था कि ये मैंने एक्टिंग कर ली है। मैंने पहले ऐसे बस एक्ट कर लिया, बाद में अरे यार ये तो मैंने अच्छा कर लिया। और जिन टीम ने शूट किया था उन्होंने भी बहुत तारीफ किया कि आपने अच्छा किया है, और पहले भी किया था और ये भी किया है, तो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था मैं इतना अच्छा कर लूंगा, लेकिन अब मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है। मैंने कुछ कैरेक्टर्स सोच रखे हैं जिनके लिए मुझे ऑडिशन देना है, स्पेसिफिक उन्हीं कैरेक्टर्स के लिए मुझे एक्ट करना है, और मैं उन उनके लिए ऑडिशन के लिए तैयारी कर रहा हूँ बस।
अरे वाह, तैयारी मतलब अब तो फुल टू एकदम मल्टी टैलेंटेड हीरो के तौर पे उतरेंगे आप। अच्छा, वैसे एक बात बताइए, देखिए हर एक कलाकार का, आप देखिए आपने एक्टिंग शुरू कर दी है और तैयारी भी चल रही है, तो होता है ना कि हमें इस तरह का किरदार निभाना है, हमें इस तरह के रोल में नजर आना है, हमें ऐसी ऐसी प्रैक्टिस करनी है, तो ऐसा कौन सा किरदार है अब तक के बॉलीवुड में या हॉलीवुड में जो आपके जहन पे ऐसा उतरा हुआ है कि आपको अपने आप को उसी तरह बनाना है या उसी बोतल में उतारना है अपने आप को?
मैं रियल लाइफ कैरेक्टर से बहुत इंस्पायर्ड हूँ, जो है शाहरुख खान। और
अरे वाह।
बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड हूँ मैं, मतलब पहले मुझे नहीं पसंद थे वो, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मुझे पहले ऐसे नहीं, मुझे पहले सलमान खान बहुत पसंद थे। अ, लेकिन जब से मैं शाहरुख खान के बारे में जानने लग गया हूँ ना कि वो पर्सनैलिटी कैसी है, कैसा नेचर है, तो मुझे वो बहुत इंस्पायर करते हैं।
अच्छा।
मुझे लगता है कि मुझे ऐसा बनना है,
अच्छा।
और लोग मुझे वैसा ही पसंद करते हैं जैसे कि मैं हूँ ऐसा कि चॉकलेट बॉय टाइप का सब मुझे कह रहे हैं ना, तो लोग वो पसंद करते हैं, एकदम स्वीट रहता तो ऐसे सब पसंद करते हैं ना, तो ऐसा ही रहूंगा।
हम्म।
ये कैरेक्टर्स है, और स्पेसिफिक एक और है, जैसे कि अ, मुझे वो कैरेक्टर बड़ा अच्छा लगता है। अभी रिसेंटली एक मूवी आई है Spiderman across the Spider Verse, उसके अंदर इंडियन स्पाइडरमैन का है।
हम्म।
मुझे वो आज से नहीं, रिलीज होने से भी नहीं, इसका अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ था, मुझे तब से मैं इसकी कॉमिक पढ़ने के बाद मैंने सोचा था कि मैं ये कैरेक्टर करूंगा, और मैं तब से इसकी तैयारी कर रहा हूँ कि मैं ये ऑडिशन दूंगा इसका।
अरे वाह। वैसे एक बात बताएं, ये ये- इसका जो वॉइस ओवर है ना इंडियन स्पाइडर का, उसका आप, हाँ जी, तो मतलब आप उसके भी फैन होंगे।
शुभमन गिल जी, शुभमन गिल जी ने।
कैसे देखिए बहुत बढ़िया वीओ उन्होंने किया है उसमें।
बिल्कुल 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 एकदम हंड्रेड परसेंट। और इंग्लिश में भी अ, करण सोनी जी ने किया है, और कैरेक्टर बहुत प्यारा है।
हम्म।
मैं कल ही मूवी देखने गया था।
अरे वाह।
मुझे एक्ट करना है, मुझे उसमें करना है एक्ट।
वाह, मतलब लोग हीरो बनना चाहते हैं लेकिन आपने अपना एकदम अलग रखा है, आप super hero, super power hero बनना चाहते हैं। वाह, बढ़िया है, अच्छा है।
बिल्कुल।
जी।
अरे वाह। अच्छा, अब अगर हम बोले गानों की, ठीक है, अभी देखिए गाने से तो आपके करियर की शुरुआत हुई है, हमें लगता है गानों से आपका एक अलग ही लगाव होगा। तो अभी के दौर में ना नब्बे के दशक के गाने बड़े आ रहे हैं और हमें लगता है आपने कुछ सुने होंगे, कुछ नहीं भी सुने होंगे, और जो सुने होंगे हम हमें लगता है आपको भी पसंद होंगे। तो उस दौर का कोई एक गाना ऐसा उठा लीजिए और अपने आप को उसमें फिल्मा लीजिए, ऐसा कौन सा गाना होगा?
ऑलरेडी रिलीज सॉन्ग ना, अ, उनमें से नाइन्टीज में मुझे एक है, अ, बहुत ही अनकॉमन सा सॉन्ग है, मुझे वो बहुत पसंद है, मेरी मम्मा को बहुत पसंद है एक्चुअली।
हाँ।
गुलजार साहब ने लिखा है, रूप कुमार राठौर जी और साधना सरगम जी ने गाया है। हर बात पे हैरान है, मूरख है ये नादान है, हर बात पे हैरान है, मूरख है ये नादान है, मैं दिल से परेशान हूँ, दिल मुझसे परेशान है, हर बात पे हैरान है, मूरख है ये नादान है।
अच्छा।
ऐसा गाना है, मतलब मुझे बहुत अच्छे ऐसे गाने लगते हैं कि मुझे लगता है इन सब में ही मैं अपने आप को <laughs> फरमा दूं।
अरे वाह।
लेकिन अभी आपने।
मतलब आपको हाँ, रोमांटिक गाने बड़े पसंद आते हैं और ऊपर से कंसर्ट भी जो आ रहा है वो भी रोमांस पर है, प्यार पर है।
जी जी
अच्छा, एक बात बताइए, जब रोमांटिक गाने पसंद है तो रियल लाइफ में कोई है जिससे आप रोमांस करना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आप उनके साथ अपना भविष्य तय करें?
जी। हम्म, ऐसा तो नहीं है। अ, मम्मी है मेरी, मुझे वो बहुत पसंद है। मम्मी को जो गाने पसंद है मुझे एक्चुअली वो गाने बहुत पसंद आते हैं, तो मैं वो गाता हूँ।
अच्छा।
और
अच्छा।
और बाकी तो सभी फैंस को पता है कि एक क्रश है मेरे, वो श्रद्धा कपूर है, और कुछ नहीं है बस।
हाँ, वो तो सबको पता है। अच्छा, कभी अ- अगर मान लीजिए आपको मौका मिल जाए श्रद्धा कपूर के लिए गाना लिखने का और उन्हीं के लिए गाना फिर गाने का, तो वो कहते हैं एक सपना होता है वो पूरा हो जाएगा, क्यों?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अभी रिसेंटली आइडल थर्टीन में ही वो आए थे एज ए गेस्ट, और हम होली स्पेशल में वहां पर थे, और उस दिन मैंने उनके साथ डांस किया था।
हम्म। पूरा सपना हुआ है, खुशी के मारे झूम उठे आप।
जी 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 जी।
चलिए बढ़िया। चलिए बढ़िया है। देखिए हम तो चाहेंगे कि दस जून को आपके उस लाइव कंसर्ट में बहुत सारे दर्शक, जितने भी श्रोतागण आए वो सुने और वो भी झूम उठे और आपको ढेर सारा प्यार दे। वैसे एक बात बताइए, इतने म्यूजिक वीडियो निकाल लिए हैं, और कोई म्यूजिक वीडियो है जो आने की तैयारी में है और जिसमें आप हीरो के तौर पे भी नजर आ रहे हो?
बहुत बहुत सारे हैं अभी। मतलब अभी एक एल्बम बनाने वाला था मैं, अभी वो पोस्टपोन किया है एक साल के लिए। और उसके अलावा अ, खुद भी गाने बनाए जा रहा हूँ, और कुछ बड़े चैनल के लिए गाने, कुछ मूवीज के लिए गाने, सब रिकॉर्ड किए हैं, सब आएगा धीरे धीरे।
अरे वाह। चलिए हम तो भगवान से यही दुआ करेंगे कि आप बढ़िया से बढ़िया गाने गाइए और खूब तरक्की कीजिए। दर्शक आपको खूब पसंद करते हैं, आपका गाना भी बहुत मधुर है। तो बहुत मजा आया आपके साथ बात करके फैज।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
चलिए फिर मुलाकात होगी दोबारा से नए कंसर्ट के साथ, नए एल्बम के साथ।
बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद। और बाकी दर्शकों से एक ही चीज कहेंगे जाने से पहले, सास बहू और बेटे का जो यूट्यूब चैनल है ना, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए मीनू मौसी तो रोज आती है, अभी जा रही, बहुत सारा काम पड़ा है। ठीक है, हम कल फिर मिलेंगे आपको। बाय।